Hello students, this is Neeraj Gupta. Let's start with Indian Economics Chapter 1. So first chapter में, Indian Economic Development में हम पढ़ेंगे Indian Economy and its Process of Development. कि Indian Economy, Independence से पहले कैसी थी? बहुत पीछे तक नहीं जाएंगे, मुगलीरा तक नहीं जाएंगे, British period में जाएंगे, कि Britishers ने Indian Economy को कैसे एक्स्प्लॉइट किया? अपने बेनिफिट के लिए. और फिर क्या ऐसे फेक्टर्स थे, जिसके वेज़े से Indian जो Economy है, वो Under-Developed रही शुरू-शुरू में, है ना, Stagnate रही, मतलब रुकी सी रही, ज्यादा ग्रोथ नहीं हुई. तो क्या था, Independence के पहले से पहले, है ना, Independence के टाइम से पहले, मैं कहूंगा, खुशहाल थे, प्रॉफिट्स में थे, एक्सपोर्ट्स जाता था, इंपोर्ट नहीं था, तो एक तरह से इंडिया उस समय बहुत रिच्छ था, जो हम बात करते हैं, सोने की चड़िया, ये सब चीजे, जो है, वो discussion में आएंगी. कि इंडिया की इंडिपेंडेंस से पहले क्या position थी, क्योंकि पोस्ट इंडिपेंडेंस स्ट्रेजी को समझने के लिए, प्री इंडिपेंडेंस इरा में क्या चल रहा था, ये भी समझना चुरूरी है, हलकी सी बात करें, बिटिश रूल की तो ये बैटल आफ पलासी से शुरू हुआ, 1757, अब आप समझ सकते हैं, 1947 तो सबको यादी है, तो उसाब से करीब 190 साल तक बिटिश रूल रहा, 200 साल ब है, क्या होती है, कि कोई और आपकी एकनोमी को कंट्रोल कर रहा है, और वो अपनी चीजे आपको बेचना चाहता है, फीडर एकनोमी, यानि कि मैं कुछ चीजे बनाऊंगा, और वो चीजे जो है, वो आप कंजूम करेंगे, आप से पैसा लूंगा, मैं प्राफिट इंडिया गया, टेमपरड इंडिया एकनोमी बादली, एक्स्प्लाइटट इंडिया से नेचुरल अवल अपनी पॉछ विमन रिच्टोर्सोंस रहा है, इंडिया थे आपने अप तो अच्छे से मैप देखा वाए, बिटिश्यर्स कितना चोटा सा मैटम कितना लोग हो उन इंडिया को इंडिपेंडेंस मिली 15th August 1947 को तो इस चैप्टर में जो हमने कहा जैसा हम पढ़ेंगे इंडियन एकनॉमी प्राइर टो इंडिपेंडेंस यह तो मैंने आपको बताए and just after the attainment of independence यह दोने चीजे इस चैप्टर में पढ़ने को मिलेंगी प्राइर टो इस चैप्ष़रों से पहले क्या था प्राइट सप्रॉप्रस उकोनॉमी इंडिया गरीब नहीं था अपना जितना हमें जुरूत अतना हम अपना इंजाम कुद कर लेते थे अग्रीगौचर हीं इस lendिद्र प्रॉस्पर्स ग्रोइंग एकनोमी थी सब खुशाल थे विप्र न बिटिश रूल थी रही पहले भी थी बाद में भी रही बिटिश एडा में भी यही रहा लेकिन फरक आगया पहले वह अपने लिए कमाते थे खाते थे एक्सप्रइट नहीं था तो इंडिया थे पहले थे ग्रोव कर रही थी उन्होंने एक्स्प्रोइट करना शुरू किया फिर प्रोग्रेस भी नहीं करने थी आगे पढ़ेंगे सब शीजे एंडिया का में था हैंडिक्राफ्ट इंडस्ट्रीज हना हत करगा उध्योग नाम सना तो यह जो पश्मीने के शॉल्स और जो दुनिय पूरी टाइप आइटम्स यह सब इंडिया की पूरी इसमें लिखा है था हैंडिक्राफ्ट प्रोडट्स इंजॉड ए वर्ल्ड वाइड मार्केट पूरी दुनिया में हमारे प्रोडट्स की जो है वो दिमांड थी प्रोडट्स की पूरी इंडिया में दिमांड थी हूँज इक्सपोर्ट सरुपलस था बिटिश उसी को तो लूटने खसोटने के लिंडिया में आई लेकिन जो बिटिश पीरिट था उसमें इन्होंने जो एकोनोमिक पॉलोसी यूज की वो थी कलोनियल गॉर्मेंट की कलोनियन गॉर्मेंट का मतलब एक तरह से उन्होंने हमारे को अपने एक कलोनी जैसा बना दिया एक एक सबसिडरी एक ब्रांच जैसा बना दिया वस कोई इंपोर्टन्स नहीं है ना जस्ट वन अफ ती उनको अपना ओन एकनोमिक इंट्रस्ट बिटिश को सिरफ अपने एक इक तरह से डिवलप करना था उन्होंने चेंजस कर दिया हमको क्या बना दिया उन्होंने ट्रांसफॉर्म दे कंट्री इन्टु इन्टु आ सप्लायर रॉव मिटियर मेरे यह बात अब मेरे मुह से सौ बार सुनोगे इस चैप्टर में बार बार यह बात आएगी कि इंडि बेसिकली एक raw material supplier बन गया and Britishers अकना final product यानि raw material यहां से export होके बिटिन या उसकी controlled countries में जा रहा था और वहां से बना हुआ माल इंडिया में आ रहा था और वो महेंगी दामों में उसको बेचते थे तो profit सारा basically बिटन खा जाते था तो basically what they did they transform the country into a supplier of raw material मैंने अभी आपको कहा कि हमारे पास huge natural resources थे हैं रहेंगे तो उससे में भी थे तो उन्होंने यहां से सारा raw material अपनी country लेके machines के थुरू इंडिया को उन्होंने इंडिस्ट्री डिविलप नहीं होने दिया machines के थुरू product पनाएं इंडिया में लाएं और यहां पर उन्होंने बेचा और इंडिया basically क्या बन गए consumer of finished industrial products from Britain यह दो लाइने आप इस chapter में पचास बार देखोगे फिर भी exam मैं ना लिखो तो दब लिखी दोगे ना so they transform the country into a supplier of raw material and consumer of finished industrial products from Britain यहां से raw material जाता था और वहां से finished products आते थे colonialism मैंने आपको बता दिया यह political social relation है दो countries में जिसमें एक ruler है दूसरा colony है जैसे इंडिया colony बनी और वो politically उसको control करता है और साथ में economic policies भी उस country की खुदी decide करता है सोच के देखिये तो फिर तो कुछ भी लूटी लेगा न उसको तो इंडिया और बिटन में जो है unequal relation था naturally एक तरह से एक master था और एक slave या कुछ भी कह लो क्योंकि हिंदी में मैंने सुना है बच्पन से हम बोलते रहे हैं कि हम लोग गुलाम थे तो naturally ऐसी situation problem थी लो पर-capita income लो national income यह दोनों ही इंडिया की बहुत लो थी उस जमाने में है न क्या था low level of national income and low level of per capita per capita समझते नहीं पर-person बहुत ही लो था कोई दंग से calculation में नहीं की Britishers नहीं कुछ efforts किये दादा भाय नौरो जी विलियम डिग भी फिंलेश्वरास वी के आर वी राव लेकिन यह conflicting inconsistent results देते थे लेकिन यह conflicting inconsistent results देते थे लेकिन यह नहीं पर पूरा कश्मीर था पूरा पाकिस्तान बांगलादेश यह सब पोर्शंस इंडिया में जुड़े विट इतना असान नहीं है कि किसी भी statistics को develop करना और उसके बारे में लेकिन लिखा रहा है कि estimates of Dr. Rao on national income and per capita were considered significant studies बताती है कि first half of 20th century में हमारी जो ग्रोथ थी वो सिरफ 2% से भी नीचे थी it was less than 2% और per capita growth जो है वो कितने थी 0.5% growth in per capita output जो पर-person अगर हम output देखें तो आधा percent थी और पूरा अगर हम total output aggregate output पूरी country की बात करें तब भी 2% कितना कम growth थी सोचके देखें उनको कोई tension नहीं थी वो सरफ exploit करना चाते थे grow हमारी country को करना ही नहीं चाते थे अब याद रखने वाली बात यह कि यह डॉक्टर राओ का नाम आपको याद रखना पड़ेगा अगर statistics related question आए तो आप यह बिताएंगे कि Britishers ने कोई sincere attempt जो है वो नहीं किये उसके बाद कुछ लोगों ने efforts किये इनके सबके नाम तो याद रखना शायद मुश्किल है एक नाम आप डॉक्टर राओ का याद रख सकते हों यह growth rates अगर आप याद रख सको कि भई जो pre-independence era था उस समय इंडियन की overall output growth जो है वो less than 2% per capita growth जो है वो 0.5% थी यह दो चीज़े याद रखने वाली हैं बाकी यह तीन point आपको जुरू याद रखने कि British era से पहले हम एक prosperous economy थे हम एक agrarian economy थे और handicraft industries हमारी उस समय एक worldwide जिसको बोलते हैं demand worldwide demand worldwide profitability जो है वो maintain करते थी थी इस are the main points discussed in this video and in the second next video we will discuss about agricultural sector thank you